हलो कैस मैं मैं इथलेश और आप देख रहे हैं नालेजबीम यूटूब चैनल इतिहास के पड़नों के इस एपिसोड में कैस मैं आपको दिखाने वाला हूँ लखनव का प्रसित अम्बेटकर पार्ख लखनव में इस तित इस पार्ख के बारे में दुनिया भर में चर्चा है तो मैंने यहां पर पहुचा और देखा कैसा इस पार्ख का नजारा है तो आएए देखते हैं यहां पार्ख कैसा है इस पार का निव सन 1995 इस्वी में रखा गया उस समय इस पार का नाम डाक्टर भीवराव अंबेटकर उद्यान हुआ करता था सन 2002 में इसका नाम बदल कर डाक्टर भीवराव अंबेटकर मेमोरियल कर दिया गया तभी से यहाँ पर कंट्रक्शन का काम सुरू हो गया 15 अप्राय सन 2008 में उत्तर प्रदेश की पुरो मुख्य मंत्री बहन मयावती जी द्वारा इससे आम जनता को समर्पित कर दिया गया इस पार के निर्माड में राजस्थान के लाल पत्थरों का प्रयोग किया गया है इस पार के निर्माड में अनुमानित लागत भारती रूपे में साथ बिलियन आकी गई है जैसा कि पार का बहुत खुबसूरत है इसलिए इसमें इतने सारे पैसे खर्च किये गए है यह देखिए यह पार का खुबसूरत नजा रहा कई एकड में फैले इस पार को देखने के लिए दुनिया भर से लोग आते रहते हैं जगा जगा फुल पत्ते भी लगाये गये हैं राजस्थान के लाल पत्थरों का प्रयोग मुखेता इसमें किया गया है इसमें आपको 25 रुपे का टिकट लगता है इसमें लगबग सत्तर के आसपास हाथियां हैं जो काफी बड़ी बड़ी हैं छोटी हाथियों कि मैं बात नहीं कर रहा हूँ लगबग सत्तर से ज़्यादा यहाँ पर हाथियां भी हैं यह साम का सुंदर नजारा बत्तिया जल रही हैं जगमग रोसन यह पुड़ा परिसर यह अंदर प्रवेश करने के लिए हैं लाल पत्त्रों का प्रियोक मुख्यते किया गया इसमें और मारवल का भी प्रियोक किया गया है फुल पत्तों से सजे इस मेमोरियल को देखने के लिए काफी दू दूर से लोग आते रहते हैं काफी एकड में फैला हुआ है पता ही नहीं चलता है कि कितनी पब्लिक इसमें है जैसे भीड का एहसासी कभी ना हो ये जगमग लाइटे सुन्दर नजारा स्वर्ग जैसा माहुल बनाया गया है फुल पत्तो की वादियों से सजे इस दिसाल प्रांगड का द्रिस काफी अध्भुत है पानी का द्रिस से है फाउंटिंग हो रहा है सुन्दर नजारा जगर जगर हाथियों का भी प्रयोक किया गया है लखनव में इस्तिति स्पार को दुनिया भर से लोग आते हैं सामने आपको इस टैचू दिख रही है यह साम का समय है अच्छी खासी लाइटिंग की गई है सुन्दरता की द्रिष्टी से भब बेन जा रहा है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू फू वाचिंग दिस वीडियो झाल क्टियो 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 हूँ क्टियो